सोमवार को तेज बारिश और आंधी तुफान की वज़ा से दिल्ली एंसियार के लोगों को चिलचिलाती गर्मी से काफी राहत मिली तापमार में काफी गिरावट दर्च की गई जिससे मौसम ठंडा हो गया वही मौसम विभाग ने आज यानि मंगलवार को भी दिल्ली एंसियार में 30 से 40 किलोमीटर प्रती गंटे की रफतार से हवा चलने की संभाव न जताई है मौसम विभाग का ये भी अनुमान है कि इस पूरे हफते लोगों को हीट वेव से राहत ऐसे ही मिलती रहेगी दिल्ली एंसियार में सोमवार सुबा बारिश हुई वही रात को भी कई इलाकों में जमाजम पानी वर्सा इसी के साथ सोमवार का दिन बीते 18 सालों में मई का सबसे ठंड़ा दिन रिकॉर्ड किया गया वही मौसम विभाग ने आज भी दिल्ली एंसियार में तेज बारिश होने की संभावन जताई है इसी के साथ मौसम विभाग का कहना है कि दिल्ली में आज यूंतम तापमान 19 डिग्री सेल्सियस और जबकि अधिक्तम तापमान 34 डिग्री सेल्सियस रहने का नुमान है दिल्ली में सोमवार को ही बारिश की वज़ा से प्रदूशन स्तर में भी सुधार हुआ है लोगों को कई दिनों के बाद साफ सुतरी हवा मिली है वहीं दिल्ली में सोमवार को एकिवाई 200 यानि मद्धिरम शेडी में दर्च किया गया मौसम विभाग की मताबिक पस्चीमी विक्षोब की वज़ा से मौसम का मिजास बदला है मौसम विभाग ने अगले 5 दिनों तक पस्चीमी राजिस्थान के अलावा कहीं और लू ना चलने का अनुमान जताया है मौसम विभाग की माने तो दिल्ली NCR में मौसम ने जो करवट ली है उसका असर 24 मई तक देखने को मिलेगा और 25 मई से मौसम फिर साफ हो जाएगा हाला कि इसी बीच 24 तक ताकमान में 2-3 डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की जाएगी और अधिकतम ताकमान में 40 डिग्री तक देखने को मिलेगा विड्र पोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी और अदेकत प्राइम्स नहीं की जाएगा प्राइम्स नहीं सेल्सियस की जाएगा